Welcome, स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपका हमारे चैनल Devbhoomi Education Point पर। तो साथियों, आपको पता होगा कि प्रदेश में विभिन्न नौजवान युवकों के द्वारा, बेरोजगार युवकों के, नवयुवकों के द्वारा ये मांग की जा रही थी कि जो भी परीक्षाओं में गड़बड़ी हुई है इसकी CBI जांच करानी चाहिए। और इस पर जो है सीएम पर पचासों सवाल उठ रहे थे कि ये क्यों नहीं करा रहे, है ना। तो क्योंकि कहीं ना कहीं होनी चाहिए थी, हम भी इसके लिए हमने भी अपने स्तर से काम किए थे। तो ठीक है, अपने अपने तरफ से हर किसी ने जिससे जितना बन पड़ता था सभी ने कोशिश की दोस्तों, और अभी भी लोग लगे हुए हैं कि इसकी CBI जांच होनी चाहिए। और यहाँ पर CM धामी जी का कहना है कि हम CBI जांच इसकी कराएंगे, लेकिन उन्होंने यहाँ पर कंडीशन रख दी। उन्होंने कहा कि जितने भी कैलेंडर में जो UKPSC ने कैलेंडर में भर्तियां दी हैं, पूरे वार्षिक कैलेंडर में भर्तियां दी गई है, उन भर्तियों को पूरे कराने के बाद हम जो है CBI जांच कराएंगे। अब इसमें कितना सही है, कितना गलत है और किसके मतलब कहाँ तक ये चीज़ सही है, इस चीज़ के बारे में अभी मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, इसमें हम बाद में बात करेंगे, ठीक है। तो भर्ती कैलेंडर जो भी है, भर्ती कैलेंडर में पूरी जितनी भी परीक्षाएं हैं वो सभी कराने के बाद इसकी परीक्षाएं कराएंगे। अब देखिए, सबसे पहले हम समझते हैं उन्होंने कहा क्या है, उसके बाद हम अपना पक्ष यहाँ पर अपना पहलू रखेंगे। सीएम ने कहा कि भर्ती के सिवाय कोई रास्ता नहीं। जिन माता-पिता ने अपने बेटे बेटियों को अपनी जमीन, घर, संपत्ति गिरवी रख करके कर्ज लेकर पढ़ाया है, उनके पास शिक्षा के अलावा कौन सी पूंजी है? भर्ती का रास्ता भी बंद हो जाएगा तो उनके पास क्या बचेगा? मुख्यमंत्री ने कहा कि CBI जांच की जो मांग हो रही है उसका मैं रहस्य बताता हूं। कहा कि किसी भर्ती की कोई भी जांच अगर सीबीआई को चली जाती है तो 5 से 7 साल तक कोई भर्ती परीक्षा नहीं होती है, सब ठप पड़ जाता है। ये कहना है CM धामी जी का। उन्होंने कहा कि 5-7 साल के लिए भी या फिर भर्तियों को भूल जाओ, कोई भी भर्ती परीक्षा नहीं कराई जाएगी। तो ऐसी स्थिति में जो नौजवान हैं उनके पास क्या रह जाएगा? मैं ऐसा नहीं चाहता हूं। उन्होंने कहा मैं CBI जांच कराऊंगा, लेकिन जब हमारे आयोग के भर्ती कैलेंडर पूरे हो जाएंगे, इस पर मुझे पूरा मतलब उसके बाद कराऊंगा, ठीक है, इस पर मुझे कोई एतराज़ नहीं है। हम चाहते हैं कि हमारे बेटे बेटियों का किसी भी कीमत पर समय बर्बाद ना हो, उनकी आयु सीमा आगे निकल जाएगी। मैं प्रश्न करता हूं, यदि भर्ती परीक्षा 5 साल बंद होगी, कितने लोग इसमें वंचित रह जाएंगे? क्या उनका समय लौट लौट कर आ जाएगा? तो ये इनका कहना है। और इन्होंने कहा कि जो नकल माफिया है, ठीक है, उनके समर्थकों को अब दिन में भी जेल जाने के सपने दिखाई दे रहे हैं। इतना इन्होंने सख्त कानून बना दिया है कि ये लोग अब थर्राने लगे हैं। आने होने वाले समय में क्या होगा ये आ, हमें भी पता है, आपको भी पता है। अब यहाँ पर इनका कहना है कि जिन्हें नौकरी रोजगार से फ़र्क नौकरी और रोजगार में फ़र्क नहीं पता है, वो उपदेश दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि कुछ लोग अभी भी अनाप शनाप आरोप लगाकर सरकार की छवि खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे लोग सरकार पर आरोप लगा रहे हैं कि आरोप लगा रहे हैं और उपदेश दे रहे हैं, जिन्हें नौकरी और रोजगार के बीच का फ़र्क नहीं पता। नई नई कहानियां गढ़ने के लिए आधी अधूरी जानकारी से झूठ फैलाने के साथ साथ युवाओं को भटकाने की कोशिश की जा रही है। अब आपको बता दूं दोस्तों, यहाँ पर इनका कहना है कि अगर हम अभी CBI जांच कराते हैं विभिन्न परीक्षाओं की, तो फिर क्या होगा, जब CBI जांच शुरू हो जाएगी तो आने वाले पाँच से सात साल के अंतराल में कोई भी परीक्षा नहीं कराई जा सकती, जिससे कि काफ़ी लोग इसमें ओवरेज हो जाएंगे और कई लोग मतलब पूरा मतलब क्या रहेगा युवाओं के पास, ये इनका कहना है। अब जब ये परीक्षा कैलेंडर, जब परीक्षाएं पूरी हो जाएंगी उसके बाद मैं निश्चित रूप से CBI जांच कराऊंगा। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ समझ में आती है, क्या CBI जांच उसके बाद होगी? अगर होती है उसके बाद CBI जांच तो उसमें कितना समय लगेगा, और उसमें अगर कुछ निकल कर आता है, किसी में असमानताएं निकल कर आती हैं, किसी में कोई एग्जाम में गड़बड़ी निकल कर आती है, तो क्या फिर से दोबारा एग्जाम होगा भाई, है ना? तो क्या होगा? तो ये चीज़ें काफ़ी पहलू हैं, बहुत सारे पहलू हैं। आपका क्या मानना है दोस्तों, आप क्या सोचते हैं इस बारे में, ज़रूर कमेंट करके बताएं। हमारे साथ अपने विचार अपने उनको साझा ज़रूर करें। आ, कुछ भी नई इन्फॉर्मेशन आती है तो आपको ज़रूर बता दी कि हाँ, इसी में एक चीज़ और है साथियों, आगे मैं आपसे बात करूँगा। प्रतियोगी परीक्षाएं जो हैं, ठीक है, इसके लिए इन्होंने कहा है कि हम फ्री में कोचिंग दिलाएंगे। आ, मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छा कदम है। इन्होंने अलग शहरों में जो है, अलग अलग शहरों में लाइब्रेरी बनाने की भी इन्होंने बात की है। अगर ऐसा हो जाएगा तो फिर बहुत अच्छी बात है यार, आप लोगों के लिए लाइब्रेरियां उपलब्ध रहेंगी, ऑनलाइन क्लासेज उपलब्ध रहेंगी, शिक्षक उपलब्ध रहेंगे और व्यावसायिक शिक्षक उपलब्ध रहेंगे, और बाकी कई चीज़ें यहाँ पर इन्होंने कहा है। अगर ऐसा होता है तो बहुत अच्छी बात है दोस्तों। अब आपको एक चीज़ और बता दूं दोस्तों, यहाँ पर कल इन्होंने जो एल टी चयनित थे उन लोगों को एक सौ कुछ लोगों को यहाँ पर नियुक्ति पत्र दिया है, ठीक है। हालांकि ये आप समझते हैं कि किस लिए मतलब इस तरीके से पूरा वो रख किया गया, क्योंकि इनको पता है कि पूरा माहौल ख़राब हुआ है इस समय, तो इसी बहाने हम जो है थोड़ी सी पब्लिसिटी हो जाए, थोड़ा सिंपैथी जो है वहाँ से अचीव कर लेंगे तो रोज़गार मेले में, वरना वेबसाइट पर एक लेटर जारी करके सबके नाम और वो सारे दे सकते थे। खैर चलो ठीक है, थोड़ा सा लोगों से कनेक्ट करने की इन्होंने यहाँ पर कोशिश की होगी, क्योंकि पिछले काफ़ी समय से आप देख पा रहे होंगे माहौल ख़राब चल रहा था। चलिए जो भी है, आ, अपनी राय प्रतिक्रिया आपको भी देनी है, आप अपनी हम हमें भी पता चलना चाहिए आप लोग क्या सोचते हैं दोस्तों। तो आप ही आ, के पॉइंट ऑफ व्यू से हम भी सोचेंगे और आपकी कही हुई बातों को हम फिर आगे अगले नेक्स्ट अपने वीडियो पर और अलग अलग प्लेटफॉर्म पर रखने की कोशिश करते हैं। चलिए इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। धन्यवाद, जय हिंद।